कि अधिए पेज नमबर 86 एंड क्वेस्टिन क्या कह रहे हैं हमें कि एक्सप्रेस्ट था फॉलॉइंग दिवीजिन्स हमें कुछ डिवीजिन्स गिवन है और हमने उन डिवीजिन्स को कनवर्ट करना है Fractions में और फ्रेक्षिन्स किस थरह के होने चाहिए simplest form वाले fractions होने चाहिए यानि कि Fr net Richtions की simplest form क्या होती है? दो इस fraction کی simplest form क्या होगी कि इन ये दुनों किसी एक table में ना आ रहे हों अगर ये दुनों numbers किसी एक table में आ रहे हैं तो पहले हम इने cancel करेंगे जो form हमारे पास आएगी वो simplest form होगी अभी ये fraction simplest form में नहीं है क्योंके 3, 5's जा क्या होता है 15 होता है हम इसे cancel कराएंगे जो हमारे पास एक fraction आएगा वो फिर हमारे पास simplest form होगी इसकी तो चलें question solve करना start करते हैं ताकि हम अच्छी तरह से इसे समझ सकें कि simplest form क्या होती है first question है हमारे पास 4 divided by 8 इसका क्या procedure होगा किस तरह से आपने इसे solve करना है सबसे पहले हम division को fraction की form में लिखवाएंगे 4 upon 8 क्योंकि यहाँ पर division given है और division को हम fraction की form में लिखवा सकते हैं इसलिए हमने इसे इस तरह लिखवा लिए ताकि हमें cancellation करने में असानी हो अब यह देखें कि 4 के table में 8 आता है या नहीं आता मतलब किस तरह से हमें से चेक करते हैं simplest form बनाने के लिए कि अगर यह दोनों नंबर किसी एक table में आ रहे हैं तो वो कौन सा table है और या अगर चोटा नंबर जो है चोटे नंबर के table में बड़ा नंबर आ रहा है या नहीं आ रहा है यह चीजें हम चेक करते हैं तो अब हमें बहुत अच्छी तरह से पता है कि 4 के table में 8 आता है 4 टूजा 8 होता है तो हम इसे किस तरह से cancel करेंगे 4 1s are 4 and 4 2s are 8 ओके तो हमारे पास इसका क्या answer आएगा 4 upon 8 किसके बराबर हो गया अब 4 0 rate तो cancel हो गया है अब जो हमारे पास new fraction बनेगा वो क्या होगा कि उपर ये वाला नंबर लिखेंगे उस fraction में और नीचे ये वाला नंबर लिखेंगे यानि नियूमिनेटर अब हमारे fraction का simplest form वाले fraction का numerator 1 है और denominator 2 है सो हमारा जो simplest form हो गई कि वो क्या आगई 1 upon 2 ये आपका अंसर है ये आपने simplest form निकाल दी अब देखें 1 के टेबल में 2 नहीं sorry 2 के टेबल में 1 नहीं आता हम इन दोनों को cancel नहीं करवा सकते इसलिए ये अब हमारे पास simplest form है दिल्कुल इसी तरह से आपने ये questions solve करने हैं बहुत easy questions हैं लेकिन एक बात का ध्यान रखेगा कि जब आप cancellation करवाएंगे तो आपने दूसरे color का pen यूज करना है अगर आप blue color से लिख रहे हैं और blue से ही cancel करवा देगे तो फिर आप जब बात में उसे देखेंगे आपको समझ नहीं आएगा इसलिए आपने जो cancellation करनी है और ये जो numbers लिखने हैं ये किसी दूसरे color के pen से लिखेगा ओके part b भी बहुत easy है let's start it 3 upon 12 sorry 3 divided by 12 हम इसे division को fraction की form में लिख वाएंगे 3 upon 12 ओके और हमें कैसे अंदाजा हुआ कि हमने यहां fraction की form में लिख वानी है क्यूंके question में हमें given था कि इन divisions को हमने fractions की form में express करवाना है इसलिए फिर हमने ये division वाला method यूज किया है 3 upon 12 लिख वालिया हमने अब हम इसकी cancellation करेंगे आप लोग ये बताएं कि 3 के table में 12 आता है या 12 के table में तो 3 of course नहीं आ सकेगा तो हम यहीं चेक करेंगे कि 3 के table में 12 आता है या नहीं आता तो of course 3 1s are 3 and 3 4s are 12 अब हमारे पास simplest fraction क्या आया है 1 upon 4 This is your answer अब ये मजीद हम इसको किसी number से या किसी table से cancel नहीं कर सकते इसलिए ये इस fraction की simplest form है So moving on Next question is 8 divided by 10 So हम इसे लिखेंगे 8 upon 10 Okay अब आप ये बताएं कि 8 के table में 10 आता है या 10 के table में तो 8 नहीं आ सकेगा 8 बंजा 8 होता है और 8 टूजा 16 एट के table में तो 10 नहीं आता और अभी तक हमने उपर जो दो questions किये हैं उनमें एक बताब चोटा number जो है चोटे number के table में बड़ा number आ रहा था तो अब इसको solve करने की क्या technique होगी कि जब ये दोनों number एक दूसरे के table में नहीं आ रहे तो फिर हम क्या करेंगे ये चेक करेंगे कि क्या ये दोनों number एक साथ किसी table में आते हैं जिससे कोई table ऐसा है जिसमें 8 भी आ रहा हो और 10 भी आ रहा हो तो येस एक table है ऐसा 2 का table जिसमें 8 भी आता है और 10 भी आता है ठीक है किस तरह से करेंगे फिर हम इसे 2 के table में 8 कहां पर आता है 2 4 जा 8 और 2 के table में 10 कहां पर आता है 2 5 जा 10 इस तरह से इसे solve करना है अगेन देख लें कि जब दोनों नमबर एक दुसरे की table में नहीं आते तो फिर हम क्या करते हैं चेक करते हैं कि क्या कोई ऐसा table है जिसमें ये दोनों नमबर आते हो येस ये दोनों even number है और 2 के table में आते हैं आप सबको बहुत अच्छे से याद है आप फॉरण से बता सकते हैं कि 2 4s are 8 and 2 5s are 10 तो इसकी simplest form हमने इस तरह से निकाल दी है अब क्या होगा 4 upon 5 आपका simplest fraction है ये आपने इतने fraction की simplest form निकाल दी है ये था आपका page number 86 का question 1 now moving on to question number 2 question number 2 में आप से क्या कह रहे हैं कि convert the following fractions into decimal अब आपको fractions given है आपने decimals में convert करना है question number 1 में आपको divisions given थे आपने उन्हें simplest fractions में convert किया अब आपको fractions given है और decimal में convert करना है तो let's see किस तरह से ये हम करेंगे decimal point वाले answers को कहते हैं point को decimal कहते हैं तो आपने solve करना है ताकि आपका answer आजाए points की form में three upon five we all know कि जो denominator होता है वो हमेशा division के sign से बाहर लिखा जाता है और जो numerator होता है वो अंदर लिखा जाता है so five लिखेंगे हम बाहर division में और three लिख देंगे अंदर अब five one's up five five की table में three से three नहीं आ सकता क्योंके five one's up five और five तो है वो one से three से बड़ा हो जाएगा इसलिए अब हम क्या करेंगे कि अब table तो हम पढ़ नहीं पा रहे हैं five का क्योंके three छोटा है यहाँ पर फिर एक technique होती है कि हम points लगाते है points लगाने की technique इस तरह से आती है कि आप यहाँ पर point लगाएंगे और एक zero यहाँ हम add कर देंगे एक लगा देंगे इसके साथ zero sorry add नहीं करेंगे zero add करने से तो कोई फर्क नहीं पड़ता point लगाएंगे और zero बढ़ा देंगे यहाँ पर अब यह क्या हो गया 30 अब five six थर्टी अब हमने पढ़ लिया five का table आसानी से क्योंके हमारे पास जो number आया है वो five five से बढ़ा है और अब हम असानी से five का table पढ़ सकते हैं तो जब भी आपके पास division में कोई ऐसा number हो जो के छोटा हो और बाहर वाला number बढ़ा हो तो फिर आप क्या करते हैं point लगाते हैं और zero बढ़ा देते हैं तो आपका decimals में क्या answer आया three upon five का three upon five equals to zero point six यह आपका answer it's easy आप असानी से कर लेंगे division तो आप सबने सीखा हुआ है बस यह points एक नया topic है आपके लिए okay next question है हमारा 13 upon eight तो अब आप बताएं के मुझे division से बाहर क्या लिखना है और division के sign से अंदर क्या लिखेंगे okay eight जो है eight denominator है denominator हमेशा बाहर लिखा जाता है बाहर लिखना है और उपर वाला number भी चाहे बड़ा हो छोटा हो जो भी हो आपने हमेशा उपर वाला number जो है वो अंदर लिखना है और नीचे वाला number जो है वो बाहर लिखना है इसमें गलती नहीं करनी कि जो बड़ा नंबर है उसे हम बाहर लिख दें और छोटा नंबर जो है उसे अंदर लिख दें Be careful 8 and 13 अगर आप ये बात अपने माइंड में रखेंगे आपका ये डिवीजिन कभी भी गलत नहीं होगा अब इसलिए क्वेश्चन में क्या था कि हमें जो अंदर नंबर लिखा हुआ था वो इतना स्मॉल था कि हम 5 का टेबिल 1 तक भी नहीं पढ़ सकते थे 5 वन्जा 5 होता है और 5 जो है वो 5 वन्जा 5 और 5 इस ग्रेटर दन 3 तो हम पढ़ ही नहीं पा रहे थे 5 का टेबिल लेकिन अब यहां पर जो है वो थोड़ा सा चेंज है टेकनीक के 8 वन्जा क्या होता है 8 और 8 जो है वो छोटा है 13 से इसलिए हम 8 के टेबिल पहले 1 तक पढ़ लेते हैं आपने ऐसे नहीं करना कि यह तो डेसिमल वाले कॉस्चन है तो फॉरण से उठा के डेसिमल लगा देए इस रॉंग आपने ऐसे नहीं करना आपने पहले टेबल पढ़ना है जहां तक आसानी से आपका टेबल आ रहा हो व से तो फिर आपने अब डेसिमल एड परना है पॉइंट लगाया इदर और जीरो बढ़ा दिया अभी क्या बन गया फिफ्टी अब हमने एट कर टेविल वहां तक पढ़ना है वही जो डिवीजिन की टेकनीक होती है एट कर टेविल हमने वहां तक पढ़ना है कि या तो हमारे आपने वह नंबर लेना है जो के छोटा हो एट सिग्जा फॉर्टी एट सिप्ट्रेक्ट कर वाएंगे फिफ्टी में से फॉर्टी एट माइनस हो तो टू बच जाता है पॉइंट लगा हुआ है जीरो बढ़ा देंगे अच्छा आपने बार बार पॉइंट नहीं लगाना एक बार आप पॉइंट लगा दें तो फिर आप जितने जीरो चाहें बढ़ा सकते हैं लेकिन एक बात का ध्यान लगना है कि एक स्टेप में आपने एक ही जीरो बढ़ाना है ऐसा ना हो कि आप एक से ज्यादा जीरो बढ़ा दें अगर आपको एक से ज्यादा जीरो चाहें होंगे तो फिर उसके लिए हमें यहां पर भी 0 आड़ करना पड़ेगा ओके अब 8 के टेबल में 20 से छोटा कौन सा नमबर आता है 16, add 2, 16 सब्ट्राइट करवाएंगे ओके क्या आएगा हमारे पास 4 पॉइंट लगा हुआ है 0 बढ़ा देंगे 8, 6, sorry 8, 5, 40 तो आपके पास क्या आणसर आजाएगा एक मिनट इसको हम दुबारा से solve कर लेते हैं वैसे answer तो हमारे पास यही आएगा 8, 1, 0, 8 subtract करवाया 5 आगया पॉइंट लगाएंगे 0 बढ़ाएंगे 8, 6, 48 2 पॉइंट लगा हुआ है 0 बढ़ा दिया 8, 2, 16 फिर 4 पॉइंट लगा हुआ है 0 बढ़ा दिया तो सिप्ट्राइट करवारे हम 8, 5, 40 तो आपकी 13 अपॉण 8 की डेसिमल रेप्रेसेंटेशन क्या आ गई 1.625 ओके नाओ पेज नमबर 86 का कॉस्टन नमबर 3 Convert the following decimals into fractions in their simplest form Q2 में आपको fractions given थे simplest form में आपने क्या किया था उन्हें decimals में convert किया था अब आपको decimals given है और आपने उन्हें fractions में convert करना है बहुत अच्छे से ध्यान से हर method को memorize करें mix नहीं कर दियेगा कि क्या करना है इसमें ठीक है अब decimal numbers को किस तरह से fractions में convert किया जाता है लेट्स सी 0.4 इसके लिए हम क्या करेंगे अब एक different color का pen use करेंगे क्योंकि हमने इसे fractions में convert करना है इसलिए हम एक fraction की line लगाएंगे अब क्या तरीका होता है students के जहां आपका point होना आप वहां से अपने point को erase कर दें समझे आपने point erase कर दिया और point के नीचे आपने लगा दिया one one लिग दिया और point के बाद आपके पास जितने digits होंगे आप यहां उतने zeros लगा देंगे अब point के बाद सिर्फ four है one digit है तो आप one zero लगा देंगे it means के आपका fraction जो है वो क्या बन गया four upon ten जब आपने upon में ten लिख दिया यानि के आपने point को erase कर दिया तो अब हम decimal को दुबारा नहीं लिखेंगे आपका decimal खतम हो गया है और decimal खतम होने के बाद अगर आप देखें आपके mind में question आ रहा होगा कि हमने इसे zero four क्यों नहीं लिखा तो जब किसी नंबर से पहले zero होता है class और सिर्फ zero है यहाँ decimal point बगएरा कुछ नहीं है तो फिर उस zero की इतनी importance नहीं होती हम उसे नहीं लिखते अब four upon ten एक काम तो हमारा हो गया इस question में हमें दो काम बोले में कि decimals को हमने एक तो fractions में convert करना है दूसरा fractions की भी क्या होना चाहिए simplest form होनी चाहिए अब fraction तो आपने बना लिया है इसकी simplest form किस तरह से बताएंगे यह हमने question number one में सीखा था कि अब four के table में ten आता है यह नहीं आता देख लेते हैं four one's are four, four two's are eight, four three's are twelve, four के table में तो ten नहीं आरा और ten के table में four आ नहीं सकता फिर अब हम यह देखेंगे कि यह दोनों number एक साथ किसी table में आ रहे हैं तो the answer is yes यह दोनों number एक साथ किस table में आते हैं two two's are four, two five's are ten तो आपके पास क्या fraction बनेगा two upon five यह आपके पास जो है simplest form है fraction की अब two और five एक साथ किसी table में नहीं आते हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि यह जो है simplest form ओके यहां हमने यह complete कर लिया पहले हमने इसे fraction में convert किया उसके बाद इसको cancellation करके simplest form निकाल ली moving on part b है इसका 5.6 ओके 5.6 same वही टेकनीक के point हटाएंगे हम पहले different color का pen use करना है आपने point हट गया point के exactly नीचे हमने one लगाना है और point के बाद जितने digits हैं उतने zeros लगाने हैं point के बाद सिर्फ six है only one digit we have so यहां पर हम एक zero लगाएंगे तो हमारी fraction की form क्या बनी 56 upon 10 अब यह हमारा fraction तो आ गया लेकिन यह simplest form नहीं है क्योंकि ओपर और नीचे मतलब denominator और numerator दोनो even है और even numbers हमेशा two के table से cancel होते हैं तो हम different color का pen use करेंगे cancellation के लिए हमें पता है two fives are ten होता है अब यहां पर cancellation किस तरह से होगी जिस तरह से division ही होता है तकरीबन two twos are four two के table में five से छोटा कौन सा number आता है four one carry दे देंगे क्योंकि five minus four one और two eights are sixteen तो आपके पास क्या answer आया 28 upon five जब भी आपके पास cancellation में इस तरह के digits आ रहे हों जो के exactly नहीं divide होते शुरू में तो आप फिर next number पर carry दे सकते हैं ओके एक question हम और कर लेते हैं जिसमें point के बाद दो digits आ रहे हों तो हम उसे के तरह से solve करेंगे suppose we have one point zero six page number eighty six पर हैं हम question number यही है part c one point zero six okay अब हमने वही करना है one point zero six different color का pen use करना है point हटाने के लिए point के exactly नीचे one आएगा point के बाद इतने digits है two तो हम यहाँ पर two zeros लगाएंगे अच्छा class पिछले question में भी एक बात mention करना नहीं की मैंने के जब question number one आपने solve किया था तो पहला digit जो था वो zero था zero point four था इसलिए आपने यहाँ पर सिर्फ four लिखा क्योंके अगर किसी number से पहले zero हो तो उसकी कोई इतनी importance नहीं होती हम उसको सिर्फ वोई number भी लिखवा सकते हैं अब यहाँ पर five point six है यहाँ zero नहीं है बलके five है तो इसलिए हम आगे five लिखेंगे next step में हम five लिखेंगे ऐसा नहीं है कि five जो है उसे हम ignore कर देंगे जिस तरह हमने zero को ignore कर दिया था तो यह 56 हो गया इसी तरह से next question में अब one point zero six है तो यह one भी ignore नहीं होगा हम इस one को लिखेंगे यह क्या नंबर बनेगा one hundred six upon hundred अब यह दोनों numbers क्या है even है इसलिए हम इने टू के टेबल से cancel कर वाएंगे cancellation के लिए भी आप different color का पहनी उस करेंगे two five's are ten two five's are ten और zero as it is two five's are ten और two three's are six आपके पास क्या answer आएगा 53 upon 50 so इस question में point के बाद दो डिजिट्स थे तो हमने दो zeros लगा दिये तर hundred बन गया यह